मोदी सरकार ने अपने महत्वाकांक्षी project Mumbai Ahmedabad bullet train project को साल 2024 तक शुरू करने का लक्ष्य रखा है। हालांकि महाराष्ट्र में जमीन ना मिल पाने के चलते में इस प्रोजेक्ट पर ग्रहण लगता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में इसे दो चरणों में चलाया जाएगा। इसके तहत कुल 12 स्टेशन बनाए जाएंगे। इन स्टेशनों से गुजरने वाली bullet train की रफ्तार तकरीबन 320 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। इस हिसाब से मुंबई से अहमदाबाद की दूरी महज दो घंटे में पूरी की जा सकेगी। यह ट्रेन तेज रफ्तार की वजह से तय स्टेशनों पर ही रुकेगी, जबकि स्लो bullet train सभी 12 स्टेशनों पर रुकेगी। यह ट्रेन मुंबई से अहमदाबाद की दूरी तकरीबन तीन घंटे में तय करेगी। आपको बता दें कि मुंबई से लेकर अहमदाबाद हाई स्पीड कॉरिडोर के बीच की दूरी तकरीबन 508 किलोमीटर है, जिसमें से 155 किलोमीटर का हिस्सा महाराष्ट्र में आता है, 4.3 किलोमीटर का हिस्सा यूनियन टेरिटरी दादरा नगर हवेली में और 348 किलोमीटर का हिस्सा गुजरात में आता है। bullet train परियोजना से न सिर्फ दो राज्यों के बीच की दूरी सिमटकर चंद घंटों में तब्दील हो जाएगी, बल्कि इससे हजारों लोगों को रोजगार भी मिलेगा। हालांकि महाराष्ट्र सरकार के मंत्री एकनाथ शिंदे का कहना है कि bullet train का कोई फायदा महाराष्ट्र को नहीं होने वाला है। यह ट्रेन आम जनता के लिए नहीं बल्कि अमीरों के लिए बनाई जा रही है। bullet train project को मोदी सरकार किसी भी कीमत पर नहीं चाहती। इसकी बड़ी वजह यह है कि साल 2024 में लोकसभा के चुनाव होने हैं और bullet train की डेडलाइन भी 2024 ही है, लिहाजा इसे चलाने के लिए केंद्र सरकार एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। आइए जानते हैं इस प्रोजेक्ट में आने वाली असल दिक्कतें। पहला, अधर में लटका हुआ भूमि अधिग्रहण। इस प्रोजेक्ट में सबसे बड़ी दिक्कत महाराष्ट्र में भूमि अधिग्रहण को लेकर आ रही है, जिसके चलते अब यह प्रोजेक्ट मुंबई तक ना चलकर गुजरात तक ही सीमित होने की बात कही जा रही है। यानी यह प्रोजेक्ट अब दो चरणों में शुरू किया जाएगा। साल 2024 में जब bullet train शुरू होगी तब यह ट्रेन अहमदाबाद से लेकर गुजरात के बॉर्डर वापी तक चलाई जाएगी। यह दूरी तकरीबन 325 किलोमीटर के आसपास है। इस इलाके में जमीन अधिग्रहण का काम लगभग पूरा किया जा चुका है। bullet train का काम पूरी रफ्तार से यहाँ पर शुरू है। दूसरा, जमीन नहीं दे रहे महाराष्ट्र के किसान। इस प्रोजेक्ट में सबसे बड़ी दिक्कत महाराष्ट्र में आ रही है। यहाँ के किसान अपनी जमीन को bullet train के लिए देने से इनकार कर चुके हैं। bullet train के सर्वे के दौरान भी पालघर जिले में कई बार आंदोलन हुए। खासतौर पर आदिवासी समाज को अपनी जमीन चले जाने का डर है, जो इस परियोजना के रूट पर आती है। जब महाराष्ट्र में शिवसेना और बीजेपी की सरकार थी तब कई बार नाराज लोगों को मनाने की कोशिश हुई थी। इसका सीधा असर वापी से लेकर बांद्रा तक के बीच बनने वाले bullet train कॉरिडोर पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। तीसरा, bullet train को लेकर महाराष्ट्र सरकार का ढुलमुल रवैया। महाराष्ट्र की मौजूदा सरकार के साथ में तमाम प्रयासों के बावजूद बात बनती हुई नजर नहीं आ रही। हालांकि राज्य सरकार द्वारा bullet train के लिए जमीन देने की बात कही जा रही है, लेकिन अगर समय पर भूमि अधिग्रहण नहीं हुआ तो bullet train को दो चरणों में चलाने का फैसला रेल मंत्रालय ने लिया है। ठाणे महानगरपालिका ने पहले ही bullet train को जमीन देने का प्रस्ताव रद्द कर दिया था। कुछ महीने पहले टीएमसी में हुई बैठक के दौरान यह प्रस्ताव पास किया गया था। आपको बता दें कि मुंबई के बांद्रा के बाद bullet train का अगला स्टेशन ठाणे महानगरपालिका की जमीन पर बनाया जाना है। इसके लिए टीएमसी को तकरीबन तीन हजार आठ सौ चौरासी वर्ग मीटर जमीन देनी थी। पांचवा, राजनीति का शिकार बनी bullet train. Bullet train project दरअसल शिवसेना और बीजेपी की राजनीति का शिकार बन गया है। जब तक राज्य में बीजेपी की सरकार थी तब तक भूमि अधिग्रहण का काम भी तेजी से पूरा किया गया, लेकिन सरकार बदलते ही प्रोजेक्ट की रफ्तार मंद पड़ गई है।
दोस्तों, ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।